दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं हम Excel के बेसिस पे, Excel के फंक्शन की मदद से हम 873 रुपीस कैसे अर्न कर सकते हैं, वो भी एक एक घंटे में, या अगर आपके फंक्शन में क्वालिटीज है जल्दी कर सकते हो तो 15-20 मिनट में भी अर्न कर लोगे। ऐसे ही हमारे पास एक प्रोजेक्ट आया है, उसमें हमने 800 रुपीस अर्न किए हैं। कैसे, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, हमें Fiverr में आना है, एक अकाउंट बनाना है, अपने प्रोफाइल बहुत अच्छी तरह स्ट्रीमलाइन करना है। प्रोफाइल के अंदर आपको इंफॉर्मेशन देनी है कुछ ऐसी कि मुझे सब कुछ आता है, almost VBA, macro, pivot, dynamic, everything जो हमें ऑलरेडी आता है। तो ऐसे ही हमारे पास एक प्रोजेक्ट आया, ये देखिए जैसे ये वाला है, ये बोलते हैं कि हमें सब आता है, Excel, VBA, scripting, mail merge, ये सब हम लोगों को भी आता है। तो अगर इसको प्रोजेक्ट मिलता है, इसे 873 रुपीस अर्न होंगे। तो ऐसे ही हमारे पास एक प्रोजेक्ट आया। प्रोजेक्ट क्या बोलता है? बोलता है ये एक टेम्पलेट है, इसका जो बेस डेटा है वो ये रहा, ये क्लाइंट का बेस डेटा है। क्लाइंट बोलता है इस बेस डेटा के ऊपर हमने एक पिवट लगाया है, कुछ ये रहा, मगर हमें ना ये सारी कंट्रीज नहीं शो करनी, हमें इन कंट्री का सम करके हमें अपने टेम्पलेट में शो करना है, as per department, as per area. तो ये हम कैसे करेंगे? आप लोग बोलेंगे सम इफ लगा दो। जी नहीं, मेक श्योर सम इफ हमेशा एक कॉलम में चलता है। अगर आपको सम इफ करना हो, वो सिर्फ एक कॉलम की इंफॉर्मेशन लेगा। बट यहां तो हमारे पास पूरे की पूरी रेंज है, मुझे पूरे का पूरा डेटा प्लस करना है, तो कैसे करूंगा? ओके, तो इसके लिए जो हमने फंक्शन बनाया है जिसके थ्रू हमारे पास अमाउंट आ चुका है, वो है हमने यहां पे लगाया इक्वल्स टू, आपने कहा सम इफ, मैं भी लगाता हूं सम इफ, बस उसको कंडीशन अलग देंगे। मैंने कहा S U M I F S sum if. अब बोल रहा है सम रेंज, सम रेंज में हम क्या करेंगे, एक्स लुकअप को पुट कर देंगे। अब देखिए लुकअप वैल्यू, जो वैल्यू है जो हमें आइडेंटिफाई करनी है, मुझे बोलना है ये जो मेरा रो है ना अकाउंटिंग वाला, इसको आइडेंटिफाई करो। तो मैं एक काम करता हूं, बी वन को जो कि मेरा कॉलम और रो है, इसमें से मैं सिर्फ रो को फ्रीज कर देता हूं, ठीक है, कॉमा ये बोलता है ये जो है ये कहां मिलेगा, मैंने कहा ये पिवट में मिलेगा आपको। लुकअप एरे का मतलब पिवट कहां पे मिलेगा, मैंने कहा पिवट में आओ और ये थोड़ा नीचे कर देते हैं यहां पे। मैंने कहा ये जो अकाउंटिंग है ना यहां पे कहीं भी हो सकता है, मैच कर लेना अपने आप। मैंने बोला ये ऊपर वाले रो में मिलेगा, इसे हम पूरे का पूरा F4 दबा के फ्रीज कर लेते हैं। कॉमा बोलता अगर मिलता है तो मैं क्या दूं, तब आ जाता है हमारे पास चैलेंज। हम बोलते हैं जी हमें एक कॉलम नहीं, हमें सारे कॉलम का टोटल करके दे दो। जैसे अगर यूएस यहां पे दिख रहा है, यूएस का ये वाला टोटल प्लस ये वाला टोटल प्लस ये वाला टोटल करके मुझे यूएस में शो कर दो। ओके, तो यहां पे हमने रेंज सेलेक्ट कर ली, मैंने ब्रैकेट क्लोज किया, कॉमा। अब ब्रैकेट क्लोज करते ही हम एक कॉमा देंगे और यहाँ पे बोलता है क्राइटेरिया रेंज। क्राइटेरिया रेंज मतलब अब मैं दे सकता हूं किस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग मुझे ये डेटा को सम इफ करवाना है। क्राइटेरिया रेंज हमारा मैंने ऑलरेडी जो हमारे क्लाइंट ने यहां लगा रखा था, ये हमारा क्राइटेरिया रेंज हो गया। इस रेंज को हम पूरे पूरा F4 दबा के फ्रीज कर लेंगे। कॉमा देता हूं। अब ये बोलता है क्राइटेरिया, बोलता है ये जो इंफॉर्मेशन है कहां मिलेगी। मैं वापस आया, मैंने कहा जी हमारे टेम्पलेट में चलो, ये वाले सेल में मिलेगी। अब मैं एक काम करता हूं, मैं कॉलम को फ्रीज कर देता हूं, रो का फ्रीज हटा देता हूं। मैं कॉलम को जाके F4 दबा के फ्रीज। ओके, फाइनली मुझे ब्रैकेट क्लोज करना है, एंटर करना है और ये देखिए मेरे पास इंफॉर्मेशन आ गई है। अगर मैं इस फॉर्मूले को यहां पे फॉर्मूला पेस्ट करता हूं तो क्या इंफॉर्मेशन आएगी? अमेजिंग। ये वाली इंफॉर्मेशन जीरो क्यों आ रही है देख लेते हैं। पिवट की रेंज भी मूव हो रही है, अगर आप नोटिस करोगे ऊपर पिवट की रेंज भी मूव हो रही है, मगर हमें पिवट की रेंज मूव नहीं करवानी। ये बोल रहा है B6 से B21 और यहां पे देखो G6 से G21, तो इसलिए जीरो आ रहा है। तो मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे आता हूं पिवट की रेंज में B6 से B21, इसको सिलेक्ट करता हूं, F4 दबा के फ्रीज कर देता हूं। ओके, अब मैं इसी फंक्शन को कॉपी करता हूं और मैं फंक्शन पेस्ट करता हूं, मैं फॉर्मूला पेस्ट करता हूं और ये देखिए हमारे पास रिजल्ट आ गया है। लेट्स टेक यूएस का हम टोटल देखते हैं। यूएस का अकाउंटिंग का टोटल है 22,88,220। चलिए पिवट पे जाके चेक करते हैं क्या यूएस का यही टोटल है। मैं यहाँ पे फिल्टर लगाता हूं ओनली एंड ओनली यूएस और अकाउंटिंग का टोटल अगर मैं देखूं, इन तीनों को सिलेक्ट करता हूं, नीचे देखते हैं, ये देखिए 22,88,220। सी, ऐसे ही हमारी इंजीनियरिंग, ह्यूमन रिसोर्स, ये सारा कैलकुलेट हो रहा होगा। लेट्स टेक मैं marketing का चेक करता हूं एक और बारी। marketing का है 17,28,550। ओके, वापस टेम्पलेट में आते क्या ये सही दे रहा है? यूएस का marketing का है सी 17,28,550, है ना, अमेजिंग फंक्शन। तो अब अगर आपको क्राइटेरिया मैच करवाना हो तो वहां पे ध्यान रखना सम इफ फंक्शन वर्क नहीं करेगा, रेंज में कभी वर्क नहीं करता, आपको सम इफ के साथ एक्स लुकअप जरूर लगाना है। ये करके जैसे ही हमने अपने क्लाइंट को दिया, he was really very happy, उससे हमें within one hour amount transfer कर दिया था। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल में आती रहती है, जिसको भी Excel की नॉलेज चाहिए उन सभी के साथ शेयर जरूर करना। चलिए दोस्तों, Fiverr में अकाउंट जरूर बनाना, अमाउंट अर्न करना, स्किल्स है तो उसे सेल जरूर करना।